दोस्तो आज की वीडियो में आपको सट के कोलगरे की कॉलर की सतरह से चड़ाते हैं वह बताऊंगा आपको किस तरीके से चड़ाना है तो सबसे पहले तो दोस्तों हमें नीचे से इस तरह से इस सर्ट को पकड़ लेना है और पकड़ने के बाद में इस तरह से बरोबर में रखना है बरोबर में रखके इस तरह से और यहां पर यहां पर इस तरह से पकड़ लेना है इस तरह से और हमें देख लेना होगा दोस्तों ये कोलर हमारी बनाई हुई है तो ये इसका बीच का सेंटर है और ये इस तरह से हमें देखना होगा तो दोस्तों ये इतनी कमा रही है तो हमको इसकी छटाई करनी होगी छटाई देखो किस तरह से करनी है इस तरह से हमें कि हम यहाँ पर गोडाई में काटना होगा दोस्तों इस तरह से और इस तरह से यह एक स्ट्रा मार्जन है इसको भी स्टर इस तरह से अपने अपने चलिए और यह बीच का सेंटर है दोस्तों आप आप सकते हैं आप लगबग दो सूत कम रहे निचे ही दोस्तों इस तरह से हम नाज की देखेंगे तो दो सूत कम रहे एगी तो सही रहे एगी दोस्तों देखो आपको में दिखा देता हूं यह लगबग दो सूत कम है दोस्तों यहां से तो इसके बाद में क्या करना होगा कि हम साट के कोलर तो ह हम यह इस साइड से चड़ाते हैं जो हमारी एसन पटी लगी होती है वहां से लेकिन हमको यहां से नीच चड़ाना है इसको चड़ाना है उल्टा इस तरह से जो हमारी बटन पटी लगती है यहां पर इस पटी में हमारे बटन लगते हैं उस साइड से हमारी को चड़ाना है द इस तरह से और हमें ये दो दो सूत का माल दिल रखा है इसी तरह से हमें यहाँ पर टेड़ा लेना है दोस्तों इस तरह से और एक बात का द्यान रखना होगा दोस्तों ये मारा ये बीज का सेंटर है और ये कोलर का सेंटर है ये हमें देख लेना होगा अचे से इस तरह से और नाँद फिफ्च डणाओंगा इस तरह से हमें नीचे के कपड सा दोस्तों खीच करा रकेंगे तो सही रहेगा दोस्तों इस तरह से हमें खीच करणाएं जोपर केस्यों के एक हमें तोड़ा रुट सोड़ना है और हम नजनम के देख लेंगे यह हमरी गया सफने किसे आएगी नहीं दोस्तों यह आजाएगी इस तरह से हमें नीचे कपड़े को खींच के रखना है इस तरह से और यहां के इस तरह से शिलाई लगाई और इसके बाद में यहां से इसके बरोबर में रखके इस तरह से इस तरह से और यहां पर हमें इस तरह से इसकी जड़ में सिलाई लगा देनी है देखो दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ हमारे को इस तरह से यहां पर सिलाई आनी चाहिए दोनों साइडों में इस तरह से हम लगाएंगे तो हमारे यह इसको टांकी बोलते हैं अच्छे से बेठे ही दोस्तों और इसके बाद मे और इसके बाद फिर हमारी हो सिलाई चलाणी होंगी सिलाई हमारी कहां से चलाएंगे दोस्तों जो हमारी ये कंदी जुडी हुई है यहां से चलाणा है हमको इस तरह से और इसके किनार किनार चलाणा है इस तरह से और इस तरह से इसको देख लेना है अच्छे से और इस तरह से इसको गुमा लेना है और गुमा लेने के बाद में दोस्तों या पर अलकेल के मसीन को लेना है इस तरह से और इसके बाद में इसके किनार में इसी तरह से सलाणी मसीन कि एक बात का द्यान डगना होगा दोस्तों कि एमको इस तरह से कपड़े को नीचे की साइड में की इसके रखना होगा कि एमारी इस साइड में ये ये नीचे का कपड़ा दी तरह से और इसके बाद में इस तरह से हमको इस मारजन को अंदर देर देना है इस तरह से और हमें अच्छे से खेंची की सायता से इस तरह से बना लेना है इसको इस तरह से अंदर देर दे रहा है और अंदर देने की बाद में दोस्तों यहां पर इस तरह से हमें सिलाई लगा लेनी है और इस कपड़े को इस तरह से खींच के अच्छे से इस तरह से जो यह मारी सिलाई है यह अंदर की साइड में रेनी चाहिए दोस्तों बार नहीं दिखनी चाहिए इस तरह से हमें और दोस्तों इस तरह से हमें ये इस तरह से हमें कपड़े को खिच के इस तरह से कमार जर्ण को अंदर देखे इस तरह से इस तरह से दोस्तों में ये अच्पा यह लेँगा इसकी खड़ी कानल की बोलते है इसको आज कली चेलान में चल रही है देखो मैं आपको दिखाय देटा हूँ ये का लार हमारी इस तरह से आई गिर ये मैं जीक औल आरी इस तरह से आएगी इस तरह से ये मारी कोलर आएगी देखो दोस्तों इस तरह से ये बहुत अच्छे से बेटे दोस्तों आप इसी परकार से डालिया करो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मिलेंगे